रूस यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा नहीं ये तैह हो पा रहा है कि यूद्ध का अंत कहीं है या इसका कुछ नतीजा निकलेगा कीव जो यूक्रेन के राजधानी है उसको रूस ने तीनों तरब से घेर कर अब बंबारी लगातार कर रहा है ये धमाके यूक्रेन के नियत हो चुकी है युद्ध ने तबाही को यहां के फिजा बना दिया है शहर खंडर होने का दाइरा बढ़ रहा है ना धमाकों की गूंज थम रही है ना ही खौफ की तस्वीरे रुक रही है हाँ इतना जरूर है कि रूस और यूक्रेन युद्ध अब तीसरा विश्व युद्ध की आशंका को और तीज कर रहा है लेकिन क्यों यह बताने से पहले अमेरिका के राष्ट उपती जो बाइडन का यह बयान सुनिए जिसमें वो कह रहे हैं कि अमेरिका युक्रेन में रूस से नहीं लड़ेगा साथ ही कहा कि नेटो और क्रेमिलीन के बीच सीधा टक्राव तीसरे विश्व युद्ध को गती देगा तो पहले सुनिए कि उन्होंने क्या कुछ कहा एक तरह बाइडन कह रहे हैं कि हम युक्रेन को हत्यार और लोगों को पना देंगे उसकी एक एक इंच की रक्षा करेंगे तो वहीं दूसरी तरह कह रहे हैं कि हम युक्रेन के रूस के खलाप जंग नहीं लड़ेंगे नेटो और रूस के बीच सीधे टक्राओं का मतलब तीसरा विश्व युद्ध है जिससे हम सभी को बचशना चाहिए ऐसा बाइटन का कहना है यूक्रेन के सडकों पर टैंक नजर आ रहे हैं आजमान में फाइटर जेट की गुंज सुनाई दे रही है इंसान के नाम शैनिक हत्यारों से लैस दिखाई दे रहे हैं यूक्रेन का मतलब अब दर्द है चीख है और यख्म है पलायन है क्योंकि यूक्रेन का कोई शहर ऐसा नहीं जो रूस के हमलों से छली ना हुआ जंग अब कीव पर कबजे की है रूस ने कीव की फाइनल घेरा बंदी तेज कर दी है तो वहीं दूसरी तरफ 11 मार्च को वाइट हाउस में प्रेस कानफरेंस में जो बाइजन ने कहा कि हम यूरोप में अपने सहयोग्यों के साथ खड़े रहना जाड़ी रखेंगे उन्होंने कहा कि नैटो और रूस के बीच सीधा टक्राव तीसरा विश्वयुद्ध है नैटो उत्तर अंटार्टिक संधी संगठन यानी नैटो तीस उत्तरी अमिर्की और यूरोपी देशों का एक समू है नैटो के नुसार उसका उड़ेश राजनितिक और सैनन साथनों के माध्यम से अपने सद्ध्यों की सतंतर्ता और श्रक्षा की गारंटी देना है यूक्रेन के राष्टपती बोल्दूमीर जैलेंस्की ने वीकेंड में रूस के खलाब करवाई के लिए यूएस और उसके सहीयोगी देशों पर दवाब डाला था जिसका असर भी दिखा इसके बाद अमेरिका समेट दुनिया की कई देशों ने रूस के साथ बैपारिक सम परतिबंद तोड़ दिये साथ ही कई परतिबंद भी लगाए बाईजन ने रूसी तेल और गैस उतपादों के आयात पर परतिबंद लगाने का फैसला किया था अब बाईजन ने रूस के खलाब बायापार को लेकर नए परतिबंदों की घोशना की है जिससे रूसी परतिबंद लगाने की बात कही है 11 मार्च को जो बाईजन ने कहा कि दुनिया पुतीन का सामना करने के लिए एक साथ आ रही है इधर दुनिया के बाकी देश रूस को परतिबंद लगाकर कमजूर करना चाहते हैं और उधर रूस यूक्रेन को बरबाद करके ही रुकनी का म बार बार बंबारी हो रहा है मिसाइल गरजते ट्रेंक गोलियों की गुंज और बंबारी करते लड़ाकू विमानों ने यूक्रेन को आगाह कर दिया कि अगर शर्ते नहीं मानी तो चारों तरप से मलवा ही मलवा नज़र आएगा रूस यूक्रेन के तमाम अहम सामरिक ठिक कानों को टार्गिट करना चाहता है अर्थ तंतर पर करारा चोट करना चाहता है जिस मकसद से रूस के राष्टपती ब्लादिमीर पुतीन ने यूक्रेन पर हमले वाले ओर्डर साइन किया वो अब तक पूरा नहीं हुआ वैसे यूक्रेन के कुछ एहम शहर रूसी कबजे म लेकिन यूक्रेन ने भी अपना रुख नहीं बदला वो भी रूस से डट कर सामना करनी की तयारी में है और मोड बना रखा है अपने नागरीकों को भी हत्यारों से लैस्ट कर रहा है यूक्रेन के राष्टपती बोलदोमीर जलेंस्की ने मासकों की तीखी आलोशना करते ह कि रूस यूक्रेन में लड़ने के लिए सीरिया से हत्यारों को लाया जा रहा है इससे पहले यूक्रेन के राष्टपती कार्याले के परमुख मिखाइल पोडोलिक ने कहा कि रूसी रक्षा मंतरी सो इंगु सहीत रूसी अधिकारियों ने यूक्रेनी नागरीकों के लड़ाकों के जल्दबाजी में भरती की घुशना की है आई एस आई एस को काम पर रखना और रासाइनिक हत्यारों के बारे में रूसी प्रचार दावे यूक्रेन में सिर्याई प्रदिश को लागू करने के प्रयास की गवाही देते हैं वह रूस के राष्टपती बलादिमीर पूतीन द्वारा यूक्रेन में स्वेम से भी लड़ा के भीज़ जाने के आदेश पर प्रतिकिरिया दे रहे थे रूस के राष्टपती बलादेमीर पुतीन ने यूक्रेन पर हमले में शामिल होने के लिए मद्ध पुरब और अन्य भागों में स्वेम से भी लड़ा को लाने का अदेश दिया है। रूस के राम के कोशिस कर रहा है। पहली बार युद्ध पर्शीन के परधान मंतरी ली केंकियांग ने बिना रोस के अलोचना की हुए कहा है कि हर कोई शांती चाहिए। तो डोरनेस्ट्क और लुहांस्क को स्वतंतर संस्थाओं के रूपे में माननेता दे दी थी। अब लड़ाई काफे आगे निकल चुकी है। बरहाल जंग लंबी चलती जा रही है। युद्ध विराम की हर कोशिस नाकाम होती जा रही है। बार बार रूस यूक्रेन को तबाह करना चाहता है और बंबारी में साइले दाग रहा है। अब कीव को भी कबजानी की कोशिस हो रही है और ये अंतिम लड़ाई ही समझा जा रहा है। क्योंकि कीव पर कबजे की बात तब होती है जब राजधानी कबजे में हो जाए तो यूक्रेन पर जीत रूस को आसानी से मिल जाएगा। और उसके बाद शायद युद्ध भी खत्म हो जाए या फिर और भी लंबी चले ये कोई नहीं जानता। आप देखते रहें नियोज तक।